जो मैकाले पाप करके गया था 1835 में, उसने इंडियन एजुकेशन एक्ट बना करके पूरी भारत के अध्यात्म पर आधारित शिक्षा पद्धति खत्म कर डाली। तो हमने कहा कि अब इसको दोबारा भारतीय शिक्षा पद्धति का की प्रतिष्ठा करनी है, और वो होगी, बहुत जल्दी होगी। शिक्षा में योग, अध्यात्म, सारे नैतिक मूल्य। तो बोले स्वामी जी थ्री प्लस एजुकेशन वाला कॉन्सेप्ट के लिए क्या कर रहे हो? मैंने कहा हम तो प्रैक्टिकल कर रहे हैं। थ्री प्लस में अभी तक जो चल रहे हैं ना स्कूल, ये प्ले स्कूल चल रहे हैं, बच्चों को खिलाते हैं। हाँ, पढ़ाई लिखाई कुछ नहीं होती है, टिंकल रिंकल प्रिंकल सिखाते हैं थोड़ा बहुत, है जी। <laughs> हाँ हाँ, ये जोरदार काम <laughs> नेटफ्लिक्स पे बहुत देखते हैं। सुनो, बहुत काम करने अभी। फिर तो हम हमारे यहां पर पांच साल का बच्चा पूरी भगवत गीता याद कर लेता है, पूरी भगवत गीता, जिसको नाक पूछना नहीं आता। बोलते इस बच्चों, ये गांव की भाषा में बोलते हैं इसको, है? वो रीट पूछना नहीं आता, ऐसे बोलते गांव की भाषा। जिसको नाक नहीं पूछना आता उसको भगवत गीता याद है, उसको अष्टाध्यायी याद है। खाली बात याद करने के लिए उसको पांच पांच भाषाएं आती हैं। वो हिंदी बोलता है, संस्कृत बोलता है, इंग्लिश बोलता है, स्पेनिश बोलता है, चाइनीज बोलता है, कई भाषाएं सिखा देते हैं। बच्चों में लोग मेरे से बोलते थे स्वामी जी आप तो पागल हो और ये बच्चों के पीछे और पड़ गए, बच्चों को मारोगे इतना ज्यादा बोझ डाल के। मैंने कहा बच्चों में जो विकास होना है, जो पांच साल की उम्र में विकास हो जाता है वो पचपन साल की उम्र में भी नहीं हो सकता। बच्चों में पांच साल तक इतना शार्प ब्रेन होता है, उस समय हम ध्यान ही नहीं देते, हम उनको खिलाने में अपनी मस्ती के लिए उनका प्रयोग करते रहे। बाबू कंधे पर चढ़ जा, बाबू सिर पे चढ़ जा, बाबू इधर दौड़ के आओ, उधर चढ़ जा, उधर कुछ उछल कूद मचा रहा है, बंदर बना रखा है बच्चों का। बाल बालकों से अपनी मस्ती करने के लिए, बाबू तेरे बिना मेरा मन नहीं लगता, तू मेरी छाती पर लेट जा, मेरी पीठ पर लेट जा, तू इधर गिली गिली कर, उधर गुली गिली कर, उसके गिली गिली की, इधर उधर, बस सुबह शाम तक ऐसे बच्चों का, बच्चों को खिलौना बना रखा है। माँ बाप बच्चों को खिलौना बना के रखते हैं। हमने उन खिलौने समझने वाले उन सलोने बच्चों को इतना सिखा दिया है। पांच साल के, अभी तो शुरू हुई है ट्रेनिंग पिछले साल से, जब ये पांच साल तक के होंगे तब तक सारी दुनिया कहेगी थ्री प्लस की एजुकेशन ऐसी होनी चाहिए जैसे Patanjali में हो रही है। थ्री प्लस की एजुकेशन क्या होती है? मेरे को पूज्य आचार्य बालकृष्ण जी ने इतना मेरे साथ बोलो, स्वामी जी आपने अपने बच्चे पैदा नहीं किए, इनका क्या करोगे, इनको, इनका नाक कौन पूछेगा, इनका टॉयलेट कौन करेगा, ये लैट्रिन करेंगे, फलाना करेंगे। मैंने कहा सब होने दो, सब कर ले।
मैंने कहा हमने भी किया, आपने भी किए। <laughs> तीन साल के बच्चों को, तीन तो मैंने ज्यादा बताया आपको, हकीकत है कि मैंने दो ढाई साल के बच्चे ले लिए और उनके माँ माँ और साथ में ले ली। फिर जब बच्चे वो एक साल में समझदार हो गए, बाद में माँ की जरूरत ही नहीं, वो मस्त है। <laughs> वो अपने सहेल जहां वहां बच्चे इकट्ठे, कितने पांच सौ बच्चे हैं, तुम एक दो बच्चों, तुम गए बाबा गृहस्थी नहीं है, बाबा बड़ा गृहस्थी है। तुम्हारे बच्चे होंगे घर में चार पांच, हमारे वहां पास हैं पांच सौ बच्चे छोटे और बड़े मिला करके तुम भी मेरे लिए सब बच्चे ही हो। <laughs> मैं तो हजारों लाखों करोड़ों बच्चों का बाप हूं। <laughs> Kapalbhati, फिर Anulom-Vilom, देखो ऐसे Anulom-Vilom है ना, ऐसे बेटा Anulom-Vilom हो रहा है। इसको मैंने बोला आपको है? सघन योग, एक साथ मल्टीपल योग चल रहा है। धारणा, ध्यान, समाधि, संयम, प्रज्ञालोक, अष्टांग योग, ज्ञान योग, भक्ति योग, कर्म योग, समाधि योग, साधन योग, विभूति योग, कैवल्य योग, हठ योग। मन ही मन जप चल रहा है, ओम ओम का मंत्र योग, लय योग, कुंडलिनी जागरण चल रहा है, कुंडलिनी योग। पूरे इतने अंतर्मुखी हो जाओ, बल ध्यान नहीं लगता, ध्यान ध्यान कहीं हटेगा ही नहीं, फुर्सत ही नहीं है, है? एक साथ Multidimensional Yog हो रहा है। रिलैक्स। चलो अब किसी को बहुत, जैसे कहते हैं ना, घनघोर तपस्या करनी है, लेकिन हाइपरटेंशन नहीं होना चाहिए, हार्ट की प्रॉब्लम, हर्निया, कमर दर्द नहीं होना चाहिए, घनघोर योग करना है। तो फिर मैंने उसके लिए बता रखा है कैसे करना। एक मिनट में दो सौ बार वाली स्पीड। <laughs> एक मिनट में कौन सी वाली? दो सौ बार।
जो कहता है ध्यान नहीं लगता, एक मिनट करके देख, तेरे पड़ोसियों का भी ध्यान लग जाएगा। मन इधर उधर जाता ही नहीं। कुछ लोग कहते हैं जी मन टिकता नहीं, हम कहते हैं हमारा मन जाता ही नहीं। अब बताओ मैं कितने काम करता हूं, agriculture, industry, health, education, research, social, political, बड़े बड़े सिंहासन भी हमने ऐसे हिलाए जिनकी जड़ें उखाड़ी थी अभी तक नहीं जम पाए। <laughs> बोले स्वामी जी बड़ा पंगेबाज आदमी है भाई। चलो ऐसे ही दो सौ बार ये Kapalbhati, ये सबको नहीं करना है, जिस जिसको अलग अलग बता रहा हूं वैसे वैसे करना है। ध्यान नहीं लगता, अरे ध्यान तो हटता ही नहीं। बोले स्वामी जी आप जब देखो ऐसे मस्त रहते हो और इतने सब काम करते हो, आपको स्ट्रेस नहीं होता है? हमारे एक बहुत करीब तीस साल से हमारे साथ में, तो मेरे से बोले स्वामी जी आप जब रात को सोते हो तब दिमाग की चक्री कैसे जाम करते हो? ये जो दिमाग घूमता रहता है इधर उधर, सुबह से शाम तक इतने पंगे करते हो, <laughs> ये रात को टिकाते कैसे हो? <laughs> ये एक हकीकत बात बता रहा हूँ, डॉक्टर एस देव शास्त्री जी उनका नाम है। मैंने कहा रात को इसको दिमाग को ऑर्डर देते हैं, चुपचाप सो जा, बहुत बहुत काम कर लिए, अब अब चो नहीं करना। और सच्ची बोलता हूं, कई बार तो मेरे मित्र पड़ोस में बैठे रहते हैं और मैं अपना ये गया, वो कहते स्वामी जी, मैंने कहा स्वामी जी नहीं है, जाओ अपना काम करो। बात करते करते ही सो जाते हैं, कोई मतलब ही नहीं। जब चाहे तब नींद, जब चाहो तब सो जाओ, जब चाहो तब जाग जाओ, और कोई मतलब ही नहीं। सुबह उठते ही पेट को ऑर्डर देता हूं साफ हो जा, तो एकदम साफ हो जाता है। बोले स्वामी जी ये भी ऑर्डर मानता है, ये ये मेरा पेट मेरा कहा मानता है, ये जीभ मेरा कहा मानती है, जब जितना जरूरत होता उतना खा लिया। मैं कहता हूँ चुप, अब आगे मत मांगना।
नहीं तो ये दो इंच की जीभ इतनी चपर चपर करती है। और <laughs> आदमी कल कल कौन मिला मेरे से, बोले स्वामी जी पता नहीं कहाँ था, हाँ वहाँ संस कल दिल्ली में प्रोग्राम कर रहा था मैं सुबह सुबह, संस्कार चरण में, तो एक कैमरा मैन आया, बोले बाबा जी तीस किलो मैंने वजन कम कर लिया। मैंने कहा तू कितना था जैसे भाई बता रहा है। बोले स्वामी मैं डेढ़ क्विंटल का था। और मैंने कहा तू खाता क्या है? बोले जी देखो खाने में तो पाँच किलो भी लड्डू बर्फी जलेबी जो आ जाए पाँच किलो राशन खा जाता हूँ। पाँच किलो है मेरे राम, पाँच किलो। हाँ। उधर देखो सूरज हो गए, सूर्य भगवान। तो मैंने उसका तरीका ढूंढा एक, जिनको पांच किलो राशन खाना है, सुनोगे? बोले बाबा जी ये तो बहुत जोरदार काम है। पांच किलो राशन खाने का तरीका यह है कि एक रसगुल्ला मुंह में रखो और आधा घंटे तक उसको बोलो जितना मजा लेना है इसी में ले ले। <laughs> एक बर्फी मुंह में रखो, देखो स्वाद किससे आना है, क्वांटिटी से तो नहीं आना ना, बर्फी से आना है। तो बर्फी को मुंह में ही रखो और उसको नीचे मत ले जाओ, और जीभ को बोलो जितना रस लेना इसी में ले ले। <laughs> तो ये आस्वाद व्रत का है ना, करो Kapalbhati करो, Anulom-Vilom करो। चलो Anulom-Vilom कर लो पहले। अभी कैमरे के इधर उधर हो जाओ जिनको कैमरा सामने आ रहा है। हाँ? आज तो सूर्य भगवान ऐसा है कि जो नहीं भी कर पा रहे थे वो भी कर पाएंगे। बाकी दिन तो छः पैंतीस, छः तीस पर, छः पैंतीस पर ही उगाता था, आज दस मिनट लेट से। और अभी भी इतनी लालिमा है कि चढ़ते चढ़ते ऊपर चढ़ते चढ़ते भी दस मिनट कर सकेंगे। हाँ? अभी तो लालिमा की तरफ ही आंखें खोल के रखे हुए हैं। तो सुनो, मैं कह रहा था आस्वाद व्रत। एक साथ जैसे मैंने खेती, योग, कर्मयोग, उद्योग, शिक्षा, स्वास्थ्य, अनुसंधान, सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक, धार्मिक, आध्यात्मिक, वैश्विक कार्य किए। हाँ, मैं मानता हूँ, बार बार कहता भी हूँ इस बात को, मैं एक व्यक्ति नहीं हूँ, मैं भगवान का प्रतिनिधि हूँ। मैं भगवान का प्रतिनिधि हूँ, मैं ऋषि ऋषिकाओं का प्रतिनिधि हूँ, उनका प्रतिरूप हूँ, उनका मूर्त रूप हूँ। लंबा श्वास लेना, लंबा छोड़ना, इतनी सुहानी सुबह। साल में एक बार जो योग ग्राम नहीं आता वो अपने इस जीवन के प्रवाह को सही दिशा में नहीं ले जा पाता, कहीं ना कहीं दिक्कत आ जाती। विदेशी लोग तो पाँच दिन कमाते हैं, दो दिन इधर उधर एडवेंचर में, जंगलों में, पहाड़ों में, पता नहीं इधर उधर, दो दिन पूरा करीब जो कमाते हैं उसका फिफ्टी परसेंट दो दिन में खर्च भी कर देते हैं। कोई शॉपिंग करते हैं, कोई खाते पीते हैं, जो भी चीज़ जैसे, और उनकी तो लाइफस्टाइल ही अलग है। हमारे यहाँ लोग बुढ़े हो जाते हैं फिर तीर्थ यात्रा करने आएंगे, है? और कोई तो आते ही नहीं, उनकी हड्डियां ही आती है हरिद्वार में। <laughs> अरे आप अच्छे हो कि आप साबुत के साबुत आ गए हो। <laughs> हाँ, जिंदे जी आ गए हैं, नहीं तो जीते जी डंडम डंडा और मर मर जाए तो पहुंचाए गंगा। चलो Anulom-Vilom लंबा लंबा करो। आज की सुबह तो कुछ ज़्यादा ही सुहानी है, ज़्यादा ही एनर्जेटिक है। पूरा लो, अब देखो पूरा लेना, पूरा छोड़ना, टकटकी लगा के देखना शुरू कर दो। अब अब तुम्हारा लगातार दस मिनट होगा, चाहे Bhastrika करते रहो, चाहे Kapalbhati करते रहो, चाहे Anulom-Vilom करते रहो। हाथ आंखों के सामने तो लाना ही नहीं, हाथ तो नाक के नीचे रखो और कोनी भी नीचे रखो। हाथ ऐसी साइड में ऊंचा खड़ा करके रखते हैं ना तो हाथ दुखने लगता है, हाथ भी ऐसे नीचे रखो और ऐसे बैठो। अब दिख गया पूरा सूरज और लालिमा लिए हुए बहुत सुंदर सूर्य का दर्शन हो रहा है। ओम स्वस्ति पंथा मनुचरेम सूर्या चंद्रमसा विवा पुनर्ददता घ्नता जानता संगमे मही। दिवि सूर्य सहस्रस्य भवेत् युगपद उत्थिता यदि भाः सदृशी सा स्यात् भासस्तस्य महात्मनः। ज्योतिरग्राह आर्यः। हम ज्योति के उपासक हैं। Anulom-Vilom प्राणायाम, Kapalbhati या Bhastrika करते करते जिनका चित्त बहुत चंचल है वे विशेष रूप से आंखों की पलक नहीं झपकना, टकटकी लगाई देखना है, आंखें फाड़ के देखना है, और बहुत ज़्यादा भी आंखें मत फाड़ना, सहजता से। हाँ, धीरे धीरे सूर्य ऊपर की ओर आ रहा है, सूर्य दर्शन हो रहा है। और इसके फायदे सुनो अभी सूर्य दर्शन के, सूर्य के त्राटक के। नेत्र ज्योति से सौ प्रतिशत बढ़ती है। और जिंदगी में मैंने पहली बार अनुभव किया, अभी तक पचास सालों तक मैंने ये बात नहीं कही थी, अब कह रहा हूं। इससे पहले मैंने कभी नहीं बोला था कि पांच से सात दिन में तुम्हारा चश्मा हट जाएगा। मैं जो नहीं हुआ उसको कभी नहीं कहा मैंने। इसलिए मैं एकदम बिंदास जीता हूं, मस्त रहता हूं। क्यों? झूठ बोलना नहीं और सच कुछ छुपाना नहीं, दबाना नहीं, Anulom-Vilom करते रहो। मैंने पहली बार कहा कि पांच से सात दिन में भी चश्मा हट जाता है, और हटाया है हमने। पांच से सात दिन में चश्मा हट गया। सूर्य का त्राटक किया, जल नीति की, जिनको बहुत ज्यादा कफ था उनको सूत्र नीति भी करा दी, लेकिन जल नीति पर्याप्त। जल नीति, सूर्य का त्राटक, Anulom-Vilom प्राणायाम, और दो सूर्य दिख रहे तो कोई नहीं, एक भी दिखने लगेगा। हाँ, किसी किसी को डबल विजन की प्रॉब्लम हो जाती है, लेकिन वो कभी डबल विजन भी नहीं होता तो कभी कभी ऐसे दो भी दिखने लगते, कोई दिक्कत नहीं है। और वो सूरज जो बाहर है वो अपने आज्ञा चक्र में भी दिखेगा, अभी दिखने दो, लगातार करो। अभी मैं भी टकटकी लगाई कर रहा हूँ, मुझसे भी अब ये दो दिन हुआ नहीं था ना, तो आज पूरा हो जाएगा। दो दिन की कसर आज ही पूरी हो जाएगी। दस मिनट मैं भी कर रहा हूँ, आप भी करो। हाँ, सब करो। कैटरेक्ट वालों के लिए, ग्लूकोमा वालों के लिए, माइनस प्लस दोनों चश्मों के लिए, रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा के लिए लगातार कीजिए। सूर्य का त्राटक, जलनेति, Anulom-Vilom प्राणायाम, त्रिफला से आंखों को वाश करना, पानी पूरा पिलाना, और आंवले का जूस भी दे देते हैं हम, नहीं तो आंवल के रसायन सप्तामृत लोह मुक्ता शुक्ति मोती पिष्टी, और दृष्टि या सौम्य आई ड्रॉप डलवा देते हैं। अब पूरा सूर्य उदय हो चुका है और आज सूर्य भगवान बहुत तीव्रता से प्रकट नहीं हो रहे हैं, थोड़े थोड़े मेघ हैं, इसलिए ये आइडियल सिचुएशन है, ये आदर्श रूप है सूर्य का जिसका हम त्राटक कर रहे हैं। दस मिनट तक ऐसे करो। जो पहली पहली बार कर रहे हैं वे दो ढाई मिनट के बाद पलक एक बार झपक सकते हैं, फिर दोबारा कर लेना, वो दो राउंड में कर लेंगे।
दो राउंड में करो या तीन राउंड में करो, दस मिनट तक ऐसे करना। इससे नेत्र ज्योति तो बढ़ती है, इससे भूख प्यास पर नियंत्रण आता है, इससे लेप्टिन कंट्रोल में आ जाता है। लेप्टिन के इम्बैलेंस से भूख पर अनियंत्रण हो जाता है, लेप्टिन का बैलेंस होता है। लेप्टिन का ही नहीं, प्रोलैक्टिन, कार्टिसोल, एसीटीएच, एड्रेनलिन का स्ट्रेस हार्मोन्स का बैलेंस होता है। इतना ही नहीं, अच्छे हार्मोन्स बढ़ते हैं, इंडोर्फिन, इनकेफेलिन, सेरोटोनिन, डोपामिन, अच्छे हार्मोन्स बढ़ते हैं। इससे डिप्रेशन दूर हो जाता है। यह अर्थराइटिस के लिए बहुत अच्छा है, यह अस्थमा के लिए बहुत अच्छा है, ऐसे लिए मैं ऑटोइम्यून डिजीज और कैंसर के लिए बहुत अच्छा है। कैंसर के रोगियों को सुबह शाम एक एक घंटा ऐसे पहले सूर्य का त्राटक करें, फिर सूर्य के ओर अभिमुख होकर के और इस सूर्य के तेज को अपने भीतर धारण करें। ओम सूर्यो ज्योति ज्योति सूर्य स्वाहा, ओम सूर्यो वर्चो ज्योतिर्वर्च स्वाहा, ओम ज्योति सूर्य सूर्यो ज्योति स्वाहा, ओम सजुर्देवेन सवित्रा सजुर शशे द्रवत्य जुषाण सूर्यो वेद ओम सूर्य व्रतपति व्रतम चरिष्यामि तच्छकेयम तेन अर्ध्या समेतमहम मंडिता। Anulom-Vilom करो, एकदम सफेद सफेद धवल धवल, पहले लालिमा लिए हुए था, अब धीरे धीरे धवलता, श्वेतता, शुभ्रता लिए हुए। ये मनोरोगों के लिए बहुत अच्छा है। टकटकी लगाए रखना है, पलकों को झपकना नहीं है। धारणा, ध्यान, समाधि, संयम, प्रज्ञालोक अपने आप सहज ध्यान सहज समाधि होगी। हाँ, लगातार करते रहो। हाथ नीचे सामने ही है, नीचे कोनी नीचे ही है, कोई असुविधा नहीं है, किसी प्रकार से कोई उद्विग्नता नहीं है। टकटकी लगाए देखते ही रहना है। ये दिव्य दर्शन है सूर्य का। ये जिनका लो बीपी है उनके लिए भी बहुत जबरदस्त है। वात पित्त कफ तीनों दोष इससे संतुलित होते हैं। मैंने त्राटक की महिमा इतनी पहले कभी न जानी थी, मैं करवाता था। धोतिर्वत्सिस्थाने तिस्त्राटकम नोलिकम तथा Kapalbhati शैतानि षटकर्माणि प्रचक्षते। लेकिन एक साथ समवेत अभ्यास, इसलिए मैंने योगाभ्यास का भी नाम दिया हुआ है inclusive yoga practice, inclusive yoga practice, जिसमें पंचकर्म का, षटकर्म का, जिसमें यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि अष्टांग योग का, जिसमें क्रिया योग का, समाधि योग का, विभूति योग का, प्रतिप्रसव योग का, ज्ञान योग, भक्ति योग, कर्म योग का एक साथ समावेश है।
श्रवणम कीर्तनम विष्णोः स्मरणम पाद सेवनम अर्चनम वंदनम दास्यम सख्यम आत्मनिवेदनम। भक्ति योग हो रहा है, भक्ति भगवत शरणागति के साथ करो, लय के साथ करते रहना। कुछ कह रहे होंगे स्वामी जी आंखें दुख गई, दुखने तो क्या दिक्कत है, आंखें टकटकी तो लगा के देख रहे हो ना, कौन से फावड़े चला रहे हो, कौन सा हिमालय चढ़ रहे हो, इतना तो कर लो मेरे भैया। अब लगभग ऐसे तो सूर्य बहुत गति कर चुका है, लेकिन हमारी आंखों के सामने ऐसा दिख रहा है कि लगभग पांच एकात्म होकर के, एकात्म होकर के देखते रहो सूर्य के साथ एकात्मता। किसी किसी को आंखों में भी आंसू आए तो आंसू टपकने तो क्या दिक्कत है, स्रोत खुल जाएंगे आंख के, नाक के, कान के। जो कहते हैं ना कुछ आंख की नक ब्लॉ-, नस ब्लॉक हो गई, कान की नस ब्लॉक हो गई, आंख की, नाक की, कान की नसें ब्लॉक हो गई, खुल जाएंगी। इतना ही नहीं, बहत्तर करोड़ बहत्तर लाख दस हजार दो सौ एक नाड़ियां खुल जाएंगी। अष्टा चक्रा नवद्वारा देवानां पूरा योध्या तस्यां हिरण्मया कोशाः स्वर्गो ज्योतिषावृता। अष्ट चक्रों का जागरण होता है त्राटक से। ये बाहर का ध्यान फिर अंतर ध्यान भी कराएंगे इसके साथ। बहत्तर करोड़ बहत्तर लाख दस हजार दो सौ एक नाड़ियाँ, अष्ट चक्र नवद्वार, पंच प्राण, पंच उपप्राण, पंच कोश, पंच तन मात्राएं, पंच ज्ञानेन्द्रिय, पंच कर्मेंद्रिय, अंतःकरण चतुष्टय। 37 ट्रिलियन सेल्स पूरे एक्टिवेट हो जाते हैं। बहुत ज़बरदस्त है ये। ये सूर्य का त्राटक ऐसी साधारण क्रिया नहीं है, ये मात्र नेत्र ज्योति के लिए नहीं है। नेत्र ज्योति से लेकर के इससे आत्म ज्योति जागृत होगी, आत्म ज्योति। किसी किसी के नाक से भी पानी चलता हो तो चलने दो, आँख से नाक से पानी चलता है तो चलने दो। आँख नाक कान गला का एक साथ संबंध है, सारे द्वार खुलेंगे, आत्मद्वार खुलेगा, आत्म ज्योति जागृत हो। लय के साथ करते रहो। Pranayama चाहे धीरे धीरे करो। देखो अब इतना धीरे करो, इतना धीरे करो कि तुम्हारा Pranayama लगभग 10-15 सेकंड से लेकर के आधा मिनट तक हो जाए। जितना धीरे होगा उतना ही फिर पलकें भी नहीं झपकेंगे, नहीं तो ज-, जल्दी जल्दी करने से पर पलक झपकने की संभावना रहती है।
लंबा श्वास लेना, लंबा छोड़ना। बोले स्वामी जी आंखें भी थक गई, थकने तो क्या दिक्कत है, कौन सा दौड़ लगा रहे हो तुम, थकने दो। आंखों में आंसू आ रहे हैं, आने दो। सावधानी पूर्वक, सजगता पूर्वक करना, एकाग्रता पूर्वक करना, नहीं तो पलकें झपक जाएंगे बीच में, और कोई भूल चूक हो गई हो तो कल मत करना, पलकें नहीं झपकना। ऐसे बाहर सूर्य का त्राटक हो रहा है, जिसको धारणा कहते हैं। अब इसी बाहर के सूरज को आज्ञा चक्र में देखना और भ्रामरी करना, अपने आप ही आपका ध्यान लग जाएगा। अब अंतर्मुखी होकर के आंखों से पूरा पानी टपक रहा है, मेरा भी टपका, कोई दिक्कत नहीं, टपकने तो क्या दिक्कत है। अब कान बंद, मुख बंद, ओंकार करना तो नासिका से होगा। आंख बंद करते अंदर सूर्य दिखता आज्ञा चक्र में। लंबा गहरा श्वास भरिए।
उद्गीत Pranayama, लंबा गहरा श्वास, आज्ञा चक्र में मन की एकाग्रता, इसी को धारणा कहते हैं, इसी की निरंतरता ध्यान, फिर समाधि, संयम, प्रज्ञालोक। लंबे गहरे श्वास। ओ ओ ओ।
मौन हो जाएंगे थोड़ी देर। धारणा, ध्यान, समाधि, संयम, प्रज्ञा, लोक, आत्मदर्शन, प्रभु दर्शन, आत्मोपचार, आत्म साक्षात्कार, ये एक क्रमिक अभ्यास है। जहाँ दोनों भ्रुवों का मध्य वो आज्ञा चक्र है, उसके ऊपर भ्रुकुटी है। आज्ञा चक्र या भ्रुकुटी में ही मन को टिका के रखें तो अपने आप मन टिक जाता है। इसी को धारणा कहते हैं। इसी धारणा की निरंतरता को ध्यान, ध्यान की निरंतरता को समाधि, समाधि की निरंतरता को संयम, संयम की निरंतरता को प्रज्ञालोक, और इसी से फिर ये आत्मोपचार और आत्म साक्षात्कार की प्रक्रिया में हम आगे बढ़ते हैं, जिसको समाधि योग कहते हैं, जिसको साधन योग कहते हैं, जिसको क्रिया योग, अष्टांग योग कहते हैं, ज्ञान योग, कर्म योग, भक्ति योग, विभूति योग, प्रतिप्रसव योग, हठ योग कहते हैं, लय योग, मंत्र योग कहते हैं। ओंकार के मंत्र में ओम इति इदं सर्वम, ओम इति ब्रह्म, ओम खम ब्रह्म, ओम प्रतिष्ठा, ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म में एक ओंकार सतना। सर्वे वेदायत पदमामनन्ति तपांसि सर्वाणि यत् वदन्ति यद इच्छन्ति ब्रह्मचर्यं चरन्ति तत्ते पदं संग्रहण ब्रवीमि ओम इति। सब कुछ ओंकार से उत्पन्न हुआ, ओंकार में ही सब प्रतिष्ठित है, ओंकार से ही सब कुछ संचालित है। हे सर्वकर्ता सर्वनियंता सबके आश्रयदाता प्रभु, यतो वायुमानि भूतानि जायन्ते न जातानि जीवन्ति यत् प्रयन्ति अभिसंविशन्ति तद्विजिज्ञासस्व तत् ब्रह्मेति। ओंकार जो सर्वकर्ता सर्वज्ञ सर्वशक्तिमान है, उस प्रभु की शरणागति में धन्यता का, कृतकृत्यता का अनुभव करते हैं प्रभु।
तेरी शरणागति में सदा जियो। सब कुछ करने का ज्ञान, शक्ति, सामर्थ्य, संवेदना, साधन, घर, परिवार, संसार तूने ही दिया है प्रभु। निमित्त मात्र होकर के तेरी पूजा मान करके, तेरे प्रियाचरण के लिए, तेरे नाते सब रिश्ते नाते, तेरे नाते सब मेरे काम प्रभु, तेरी प्रसन्नता के लिए ही मैं एक एक पल कर्म को अपना धर्म मान के, तेरी पूजा मान के, यत् करोसि यदस्नासि यज्जोहसि ददासि यत् यत् तपस्यसि कौन्तेय तत्कुरुष्व मदर्पणं। प्रकृतिः क्रियमाणानि गुणैः कर्माणि सर्वसहंकारे मूढ़ात्मा कर्तामिति मन्यते मुक्त संगो आदि धृत्योत्साह समन्वित सिद्ध सिद्ध समोभूत सिद्ध सिद्ध और निर्विकार कर्ता सात्विक सात्विक उच्यते। ऐसे आज्ञा चक्र में ओंकार का ध्यान, दोनों हाथों को ऊपर उठा लेते ऐसे दिव्य आलोक का ध्यान करते हुए इस प्रकाश में स्थिति को, इस ज्योतिर्मय स्थिति को सर्वद्वारे स्वदेहस्मिन् प्रकाशोपजायते ज्ञानम यदा तदा विद्यात् वृद्धम सत्वमेत्युत। ऐसे रिलैक्स, सब सामने देखिए। दस मिनट तो आपको खुली आंखों से ध्यान कराया, त्राटक के साथ दस मिनट बंद आंखों से, ऐसे ध्यान भी आपका लंबा हो जाएगा। आप थोड़ा बटरफ्लाई कर लीजिए, थोड़ा आंखों में आंसू उंसू आए, हाँ? पूरी आंखें भी एकदम ठंडी ठंडी हो गई है, हाँ, और मन भी कूल कूल हो गया है, हाँ? सब कुछ ऐसे। हम्म, तो देखो ऐसे अब तुमको कुछ बातें और बताना चाहता हूँ। तो करो Kapalbhati Anulom-Vilom, मैं एक एक घंटा करवाता हूँ। जिनको असाध्य रोग है, S L M S, autoimmune disease, cancer, सब बड़े बड़े रोग हैं, और उनको फिर अलग अलग औषधियाँ देते हैं। तो ये एक साथ यहाँ पर ये इंक्लूसिव ट्रीटमेंट है। क्या शब्द बोला? Inclusive, complete, comprehensive, multidimensional, समग्र योगाभ्यास एक साथ। और इसमें पूरे एकात्म होकर के करना, पूरे खो करके करना। योग का ट्रीटमेंट दे रहे हैं, Ayurved का आपको ट्रीटमेंट दे रहे हैं, प्राकृतिक चिकित्सा का ट्रीटमेंट दे रहे हैं, प्राकृतिक जीवन शैली। आप सबने मेरी बात मानी है ना, जो मैं कह के गया था, मेरी आज्ञा का पालन कर रहे हो ना? मोबाइल लेकर के घूमते नहीं हो ना? हाँ पक्का कमरों में ही है ना? क्या बात है, जोर तालियां बजा दो भाई। आप तो बड़े आज्ञाकारी हो, मोबाइल कमरे में लेकर के नहीं घूमते, अभी भी लेकर के नहीं आए हो ना?
सेल्फी लेनी है, बिल्कुल नहीं दूंगा, तुमने आज्ञा का पालन ही नहीं किया। ऐसा करते हैं, तुम सबका फोटोग्राफ करवा करके, अरे मेरी तो दाढ़ी दूढ़ी में ये कैमरा वाला बोल रहा है, आंसू उंसू यहीं लग गए थे। हाँ। अब ठीक है, हाँ ठीक है, ये दाढ़ी में सब पता लग जाता है क्या खाया है, कोई ना कोई इधर उधर लगता है। <laughs> आंसू आया तो भी पता लग जाता है, इसलिए ये जो है चौकीदार है। चलो आप लोगों का फोटो करवा के योगाग्राम की वेबसाइट देखते रहते हो ना, योगग्राम की वेबसाइट पर एक फोटो गैलरी बना देते हैं और उनकी उस पर फिर आपकी फोटो डाल देंगे और उसको करीब पंद्रह दिन तक रख देंगे, उससे निकाल लेना और बढ़िया फोटो आएगी, बढ़िया कैमरामैन से बुला करके तुम्हारी फोटो खिंचवा देंगे सबकी, कोई सेल्फी का चक्कर नहीं, ठीक है? आज ही करवा देंगे, ठीक। आज जो है दोपहर का खाना कब पूरा हो जाता है? एक बजे, एक हाँ, फास्ट है तो बारह जो है एक से दो के बीच में सबकी फोटो खिंचवा देंगे, ठीक है? जितने भी योगग्राम है, ठीक, रहने वालों की भी जाने वालों की भी। स्थान योग भवन करो, Kapalbhati करो। यहाँ हमने कुछ आपके लिए नियम बनाए, मौन रहो, मोबाइल से दूर रहो, रेडी। देखो छोटी छोटी चीज़ों का मल्टीपल होकर के इफेक्ट होता है चिकित्सा में। रेडिएशन की किरणों से भी दूर रहो। ये रेडिएशन का ये जो विकिरण होता है ये बड़ा खतरनाक होता है। जितनी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें उनसे थोड़ा सा दूर रहो, अपने मन को थोड़ा शांति दो, विश्राम दो। ऐसा पूरा मन बिखरा हुआ है तुम्हारा। फिर खान पान की छोटी छोटी चीज़ों से पूरा चेंज हो जाता है। अभी जैसे आर्थराइटिस वालों को, स्किन प्रॉब्लम वालों को अभी हम करा रहे हैं द्राक्षाकल्प। मैंने बोल दिया था, शायद आज अभी आ चुका होगा, अभी नहीं आ गया, शुरू हो गया। ओ, मैंने बोला था, इसका मतलब हमारी बात मानते हैं। भेजने वालों को मैंने बोला बेटा बहुत अच्छी द्राक्ष मंगाओ, काली वाली आ गई, सफ़ेद वाली या हरी वाली या लाल वाली, कैसी आई? काली वाली आई। काली वाली द्राक्ष मंगवाई थी मैंने। तो ये अर्थराइटिस वालों को द्राक्षाकल्प, चमड़ी वालों को द्राक्षाकल्प। अभी छोटी सी बात है, अब मैं आपको आठ दस कल्प बताता हूं। Kapalbhati कर लो संकल्प के साथ, कल्प में ध्यान जा रहा है कि हमारा कैसे कायाकल्प होगा। तो तुम्हारा कायाकल्प होगा जिनको अर्थराइट कोलाइटिस की प्रॉब्लम उनको तर्क तक्र कल्प करवाते थे। अभी उनको हम करा रहे हैं दूधी कल्प। दूधी एक तो लौकी को दूधी बोलते हैं, उनको दूधी और संजीवनी दे रहे हैं ना। एक लड़का बोले दस दिन से बारह स्वामी जी खून नहीं रुक रहा, खून नहीं रुक रहा। हा? उसको जब से वो दूधी और संजीवनी घास दी, एक दिन में ही खून रोक देती, एक दिन के अंदर, विद इन डे। ऐसा इफेक्ट होता है जड़ी बूटियों का। हा? अभी जैसे किसी को नक्सीर आ रही हो पीपल के पत्ते का, मैं आज से 25 साल पहले पीपल का पेड़ है देखो छोटा सा, मैं पूजना गांव इधर सहारनपुर में, नरेश जी वहां पुराने हमारे शिष्य हैं, तो वहीं मैंने देखा एक को ऐसे गिट्टी गिट्टी निकले नाक से ऐसे, और बोले स्वामी जी इसका क्या होगा? मैंने मैंने कहा पीपल का पेड़ खा, मैंने कहा कूटो इसका, कूट करके नाक में डाल दिया, बाकी पिला दिया, भी दो मिनट के अंदर सारी बंद। बोले स्वामी जी इसको तो आधा आधा घंटा बहता था। ऐसे फायदा होता है। तो दूधी कल्प, दूधी और संजीवनी कल्प करा रहे हैं कोलाइटिस वालों से, थोड़ा तक्र कल्प भी करा देते हैं उनसे। फिर लौकी का कल्प, लौकी कल्प, जिनको मोटापा है, जिनको हार्ट की प्रॉब्लम है, जिनको हाइपरटेंशन है, सुन ले भाई साहब महाराष्ट्र वाले, तेरा आज से सब खान पान बंद, खाली लौकी कल्प। हाँ आज्ञाकारी है। <laughs> लौकी कल्प, हाँ किनका? जिनको हाइपरटेंशन है, हार्ट की प्रॉब्लम है, मोटापा है, बॉडी में टॉक्सिन्स ऑक्सीडेंट्स बहुत। लौकी की सब्जी, हाँ, एक बहन आपने देखा होगा, वो नेगी आई हुई थी यहाँ से देहरादून से, सुना था ना? उसका क्या क्या नहीं था उसको, पचासी बीमारी थी उसको, वेट कम कर लिया, अब वो हाँ, आधी उम्र से आधी लगती है। फिर उसने अपना लिकोरिया ठीक कर लिया, उसने अपना थायराइड ठीक कर लिया, क्या क्या नहीं ठीक किया उसने। बोले स्वामी जी मैं तो, आपने बोला था लौकी कल्प करना। अभी कल मैं एक उदय लड़का था, कल ही मिला मेरे से, बोले स्वामी जी मैंने पच्चीस किलो कम कर लिया। मैंने कहा क्या किया? बोला आपने बोला था बस लौकी कल्प करो और थोड़ा सा, बोले मैं थोड़ा सा कमजोर हूँ खाने पीने में, तो थोड़ा सा फ्रूट और खा लिया था बस, अनाज टोटली फिर बंद कर दिया। वो रेस बहुत पहलवान रहा है, तो बोले सुबह सुबह थोड़ा सा जो है, अभी आपकी बात पूरी मान लेता तो पचास किलो कम हो जाता, अभी आधा ही कम हुआ है। तो बोले सुबह सुबह Patanjali की मूसली खाता। मैंने कहा Patanjali की मूसल नहीं, मूसली नहीं, तेरे को मूसल मारूंगा, तेरे को नहीं खाना अभी मूसली। बोले नहीं खाली एक ही कप लेता हूं, ज्यादा नहीं खाता, इतना एक कप में डाल के लेता हूं थोड़ी सी। किसी किसी को जब तक एक दो चम्मच भी ना मिले ना तो ऐसे तड़फते हैं जैसे बिना पानी के मछली तड़फती है ना। हाँ, सुबह से शाम तक दिमाग में खाना ही घूमता रहता है। लौकी कल्प करना है, पूरा छोड़ दो, घर में छूटता नहीं है, यहां मौका मिला है। ए मोटे मोटे भाई बहनों, क्या करना है? जोर से बोलो, लौकी कल्प। <laughs> लौकी कल्प मिलेगा। हाँ, फिर डायबिटीज वालों को, डायबिटीज वालों को लौकी के साथ में खीरा, करेला, टमाटर, सदाबहार, गिलोय और वो, अ, चिरायता ये पिलाते हैं, काल में एक भी पिलाते हैं। Kapalbhati Anulom-Vilom करो, बैठे चुपचाप नहीं। ऐसे ही ऐसे अर्थराइटिस वालों को ये द्राक्षा कल्प, ये दो महीने तीन महीने करना, कोई दिक्कत नहीं। अरे सौ सौ ग्राम खिला देंगे, भूख लगेगी कोई चिंता नहीं बेटा, आधा किलो मिलेगा कोई चिंता नहीं। <laughs> कुछ सोचते हैं स्वामी जी भूखे मर जाएंगे, भूखे, हाँ पूरा। तो Anulom-Vilom करो, हाँ? तो अलग अलग कल्प खाने में पूरा चेंज हो जाता है साहब, पूरा चेंज हो जाता है। जरा सा चेंज करो खाने पीने में, पूरी बॉडी की बायोकेमिस्ट्री चेंज हो जाती है, पूरी बायोलॉजी चेंज हो जाती है, पूरा केमिकल सोर्स, हार्मोन्स, पूरा ट्रांसफॉर्मेशन स्टार्ट हो जाता है। ऐसा करना है। Anulom-Vilom Kapalbhati करो, खान पान में पूरा परिवर्तन। फिर औषध देते हैं ना तो दस गुना काम करती है। एक बहन मेरे से बोले, बाबा जी ये तो खूब खाया हमने, तो खीर, सॉरी क्या नाम है, मुनक्का, अंजीर, गाजर, अनार, वहां घर में असर नहीं कर रहा था, यहां खाते ही पांच हीमोग्लोबिन बढ़ गया पांच दिन के अंदर। आए थे तब सात हीमोग्लोबिन था, बारह हो गया विद इन फाइव डेज। पांच से पांच पांच पॉइंट हीमोग्लोबिन बढ़ जाए, ये धरती पर कहीं नहीं हुआ, ये योगा ग्राम में होता है। क्यों? सारी चीजें व्यवस्थित दिनचर्या, और जो खाते हैं वो शरीर में लगता है, नहीं तो खाना पैखाने में निकलता, ऊपर से खाया नीचे से निकाल दिया, आउटपुट इनपुट बराबर, <laughs> इनपुट आउटपुट बराबर, ऊपर से खाया नीचे से निकाला। यहां आपको जो पूरी दिनचर्या कराते हैं, सुबह से जलनेति, सूत्र नेति, अनिमा, फिर पंचकर्मा, शुद्धिकरण की सारी क्रियाएं, फिर स्टीम, सोना, जो भी बात देते हैं, फिर सूर्य स्नान कराते हैं, फिर मड स्नान कराते हैं, फिर कई तरह के थेरेपी, और अब तो बढ़िया मौसम चल रहा है। जिनको हीमोग्लोबिन कम है उनको यही कल्प चलेगा, अनार, गाजर, वीट, कोई तीसरी चीज मत देना डॉक्टर साहब। जिनका हीमोग्लोबिन कम है उनका सबका पांच पांच पॉइंट बढ़ जाएगा। पांच दिन के अंदर पांच पॉइंट हीमोग्लोबिन बढ़ना ये इतिहास में पहली बार हुआ है, पहली बार। ये दरअसल चेक नहीं करते ना, पता ही नहीं लगता। तो हमने भी पहली बार यहाँ पाँच, पाँच, सात सात दिन में टेस्ट करा रहे हैं ब्लड के, तो नई नई चीजें निकल निकल करके आ रही हैं। लोग चश्मा भूले जा रहे हैं, चश्मा ही भूल गए, क्यों? <laughs> आंखों से दिखने लग गया। एक बेटी आई, बोले स्वामी जी मैं पहले देख ही नहीं सकती थी, वो अचानक चश्मा भूल गई तो मैं तो भूल ही गई, पता लगा आंख का ये तो नर्मर हट गया। ये हो रहा है माइनस, माइनस टू वन से लेकर के one, one point five, two point five तक कम हो गया पांच दिन के अंदर। तो ये हीमोग्लोबिन वालों के लिए। फिर किडनी वालों के लिए अभी ये थोड़ा सा क्रिटिकल है, अभी इसके ऊपर रिसर्च चल रहा है, अभी इसमें हमें पूरी सफलता नहीं मिली है।
25 पर, कभी कभी 25, कभी 50% लोगों को एक सप्ताह से लेकर के एक महीना, किसी को 2-3 महीना भी लग जाता है। क्रिएटिनिन लेवल को कंट्रोल करना ये दुनिया का सबसे कठिन काम है। जैसे मैं कहता हूं माइनर थैलीसीमिया तो 100% मैं ठीक करता हूं, मेजर थैलीसीमिया में अभी चैलेंजेस हैं। मस्कुलर डिस्ट्रोफी में जो प्रारंभिक अवस्था उसमें पूरा कंट्रोल आ जाता है, जो बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तब दिक्कत है। ऐसे 2-3 रोगों पर छोटा मोटा काम बचा है। मैं ऐसे ही नहीं बैठा हुआ हूं योगाग्राम में, तुम गलत फहमी में मत रहना कि बाबा जी जो है 2-2.5 घंटे का हमें समय देते हैं। योगग्राम के इतिहास में पहले बार Swami Ramdev, कितना एक महीना हो गया करीब डॉक्टर साहब, हाँ कब आया था मैं? 17 को आया था, अभी एक महीना होने वाला है, हाँ एक महीना होने वाला है। अभी ये एक ही दो दिन ही बीच में जाना पड़ा है, कोई दिक्कत नहीं, बहुत ही ज़रूरी होगा तो एक दिन। मैंने अभी बाहर के सब करो, और मेरा तो कोशिश ये रहेगी कि चाहे धरती का कोई काम हो, यदि कोई काम जल्दी भी निपटना होगा तो कहीं चाहे हेलीकॉप्टर से जाना पड़े तो मैं सुबह सुबह जरूर संभालूंगा। हाँ, और ये खाली तुमको निरोगी बनाने के लिए नहीं, मेरा लक्ष्य केवल ये 500 लोग नहीं है जो यहाँ पर मेरे सामने बैठे हुए हैं, 400-500 लोग लक्ष्य नहीं है। मेरा लक्ष्य है दुनिया की 780 करोड़ की आबादी। मैं चाहता हूं कि दुनिया में नई दिशा, एक नया डायरेक्शन मिले Health को। वो चीजें यहां पर रिसर्च करने के लिए मैंने तुमको बुला रखा है, एक्सपेरिमेंट करने के लिए नहीं। एक्सपेरिमेंट तो कुछ भी लोग कर देते हैं, अभी कहते हैं जी क्या करें, ऐसा नहीं है। एक्सपेरिमेंट नहीं कर रहा हूं, रिसर्च कर रहा हूं। और रिसर्च कोई अनजाने में नहीं कर रहा हूं, अंधेरे में लठ नहीं मार रहा हूं, हाँ, कि ऐसे सौ सौ डड़े फेंके तो एक निशाने पर लग गया, ऐसा कार्यक्रम नहीं है। एक डायरेक्शन है मेरे पास, एक दृष्टि है, ऋषियों ने, पूर्वजों ने दी है और एक्सपीरियंस किया है। ऐसे नहीं बैठा हूं, करीब 10 करोड़ लोगों को प्रत्यक्ष योग सिखा के यहां पर बैठा हूं, 10 करोड़ लोगों को। और मेरे शिष्यों का दोनों का मिला दिया जाए, गुरु चेलों का, तो 20 करोड़ लोगों को। और अब यदि पूरी दुनिया जिस तरह से योगाभिमुख हो रही है उसको मिला दिया जाए तो आज दुनिया की आधी आबादी Swami Ramdev को फॉलो करती है, Kapalbhati Anulom-Vilom करती है, दुनिया की आधी आबादी। लेकिन अब इसमें मुझे नई नई चीजें करनी है, कुछ खास, कुछ खास। इसलिए तुम जो मैं कहूं वही करो, जो बोलूं वही खाओ। मैं 100 बार बोलूं, मैं 500 बार बोलूं कि 500 बार ये करना है, तो चाहे तुम्हारे हाथ गोडे टूट जाएं, ठीक कर दूंगा मैं। कुछ अब मैं सूर्य का त्राटक करा रहा था, बोलो स्वामी जी आंख तो गई। अरे आंख गई नहीं, आंख आई, आएगी, Anulom-Vilom करो। सच्ची बात तो यह है कि 50 के बाद मेरी भी दृष्टि थोड़ी सी कमजोर हो गई थी, मेरी भी अच्छी हो गई।
तो तुम्हें फायदा नहीं। कुछ लोग सोचते हैं सुबह सुबह Swami Ramdev का ना वजन ज्यादा है ना बीपी है ना शुगर है, ये क्यों कराता है? मैं इसलिए कराता हूं, मुझे बीमार नहीं होना। कुछ लोग सोचते होंगे स्वामी जी आप कितनी मेहनत करते हो, आपको कोई बीमारी नहीं, सुबह सुबह हमारे लिए आप कितना है, मोटापा के अभ्यास सौ सौ बार करते हो, दो दो सौ बार करते हो। तो मैं मोटापा घटाने के लिए नहीं करता हूं, अपनी सेहत बढ़ाने के लिए करता हूं और तुम्हारा फायदा हो रहा है। <laughs> तो वो, वो कहते हैं ना कंपनी का प्रचार ग्राहक का फायदा। <laughs> चलो Anulom-Vilom करो, तो Anulom-Vilom करो। हाँ अच्छा सुनो, अपने अनुभव तो बहुत बताना चाहते हैं, इनका भी सुन लेंगे, इनको माइक दे दो भाई। आप में से लोग, आज मुझे इंडिया टीवी पर अस्थमा का प्रोग्राम बताना, मैंने घड़ी की तरफ देखा, अभी सही बात है क्या, सात बज के बीस मिनट पच्चीस मिनट हो गए, बाईस। <laughs> चलो मैं एक दो मिनट इसलिए आगे रखता हूं कि थोड़ा जल्दी से <laughs> चलो। तो आज इंडिया टीवी पर अस्थमा का प्रोग्राम मुझे देना है। आप में से अस्थमा कितने लोगों ने अच्छा किया है योग से? जिन्होंने अस्थमा अच्छा किया है वो खड़े हो जाओ। जिन्होंने योग से अस्थमा, काफ, एलर्जी, छींकें, सुबह उठ के छी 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 जमीन पर पैर टिकाते, जिन्होंने अच्छा किया है वो उधर गाड़ी में बैठ जाओ। तो लोगों को ना हम लाइव एग्जाम्पल देते हैं, उससे लोगों को इंस्पिरेशन मिलता है। अभी मैं मथुरा गया था तो सतहत्तर अठहत्तर साल के कितने गुरुजी, गुरु शरणानंद जी मेरे साथ पूरा योग कर रहे, दौड़ लगा रहे लोग, अरे वाह ये तो कमाल हो गया, ये देखो गुरुजी सतहत्तर साल के कूद रहे हैं स्वामी जी के साथ सौ सौ बार जंप कर रहे हैं, वो आसन कर रहे हैं, Pranayama कर रहे हैं, शीर्षासन कर रहे हैं, सर्वांगासन कर रहे हैं, सब आसन कर रहे हैं। हाँ चलो अस्थमा वाले उधर जाओ, तुमसे कल पूछेंगे या हाँ अस्थमा, एलर्जी, काफ, कोल्ड जिनका ठीक हो गया है तो उनका उधर लेते हैं। तुम्हारा क्या ठीक हुआ? दृष्टि का प्रयोग करने से। कहां गया माइक वाला? हाँ जी, Anulom-Vilom करो। हाँ बाकी अस्थमा का आपको लोग कहते थे, मैंने स्थापित मान्यताओं को ध्वस्त कर दिया है, धर्म के बारे में, राजनीति के बारे में, योग के बारे में, Ayurved के बारे में, खेती के बारे में। देखो मैं तो विद्रोही सन्यासी हूं। कैसा हूं? <laughs> जोर से बोलो, विद्रोही सन्यासी हूं। जो स्थापित मान्यताएं हैं, हाँ, उल्टी पुल्टी वो सारी तोड़ दी मैंने, सही सही बता दिया। हाँ,
दुनिया, दुनिया के लिए भगवान का अवतार है स्वामी जी आप। दृष्टि का प्रयोग करके मुझे कब्ज से इतना, जब मैं सुबह पेट साफ होने के लिए जाता हूँ तो दृष्टि डालता हूँ आंखों में। मैं बैंक में मैनेजर था, मेरी आंखों के चश्मे सारे हट गए आज दस साल पहले से।
और कब्ज जो है मेरा, वो दृष्टि डालते ही मुझे तेज पाखाना हो जाता है। इसे नहीं, ये मैं बता रहा हूँ, दृष्टि, दृष्टि का इतना, इतना ऐसा प्रयोग है मेरे जीवन में।
ये जोरदार पहली बार पता लगा। वो वो ना यहाँ जैसे आंख में डालते हैं ना तो कुछ हार्मोनल चेंज होता है ब्रेन में और फिर उसका लीवर में, किडनी में, पेट में, ऐसे
और दृष्टि चार बार मैं दिन में प्रयोग करता हूँ, प्रातःकाल शौच जाते समय, शौच से निकलते समय, और शाम को जब बैंक से वापस आता था। इतना टेंशन आजकल बैंक की नौकरी में हो गया है कि सर दर्द रहता था, लेकिन आके जैसे दृष्टि डाला मैंने और आंख से आंसू निकले, सो मेरी, मेरी सारी सर दर्द, सारा हमारा टेंशन खत्म।
दृष्टि मिल गई इसका तो दृष्टि से। वो तो देख के लग रहा है। आपकी उम्र कितनी है?
और मेरी, मेरी बासठ वर्ष की आयु हो चुकी है जी।
वो मैं सोचा ये रिटायर होकर के भी रिटायर्ड नहीं लग रहे।
मैं स्वामी दयानंद, स्वामी दयानंद का भक्त हूँ, आपका गुरु भाई हूँ और Swami Ramdev का भक्त हूँ।
<laughs>
मेरी पत्नी भी आई हुई है, वो महिला आर्य समाज की प्रधान भी है। हम दोनों लोग योग का बिल्कुल प्रचार करते हैं और, और दृष्टि के लिए इतना हमारे पूरे परिवार में दृष्टि
चलो खूब प्रचार करते हैं। ये दृष्टि का विशेष लाभ बताया पहली बार।
जी हाँ। और मंजन में आपने
तो जिनको सुनो, जिनको कब्ज रहता है कल का डाल के बताइए।
बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल करके देखो, दृष्टि डालो और एकदम से पेट साफ होगा। ये मैंने अपने दस साल का मैं अपना अनुभव बता रहा हूं मैं,
ये जोरदार काम बताया।
ये मुझे बहुत बड़ा लाभ हुआ है इससे।
तो ये आंवला एलोवेरा से तो पेट साफ होता है, गरम गरम पानी में पियो और एकदम पेट साफ हो जाता है गोधन से।
और ये लोग कहते हैं लगती है, एक दो दिन लगने का अनुभव होता है, दो
और फिर एक एक इतनी ठंडी हो जाती है।
बिल्कुल दो चार दिन के बाद आपको इतना, मेरा तीन, दो तीन पॉइंट तक लगता था बैंक में, तीस मैं चालीस साल से चश्मा लगता था मुझे, और हाँ, लेकिन बीस साल से मेरा सब छूट छाट के अब मैं कोई चश्मा वश्मा नहीं लगाता।
आंख का कितना नंबर का चश्मा था? चालीस साल।
और क-, मैसेज सारे, मैं आपको सन अस्सी में ही हरिद्वार में पंजाब नेशनल बैंक में पोस्टेड था, जब आप सन अस्सी पचासी से स्वामी मुक्तानंद जी से मैं मिला था।
मुझे कब से फॉलो कर रहा है? ओ,
मैं आपको बहुत बहुत दिनों से फॉलो कर रहा हूँ, मैं आपकी
या हरिद्वार में नौकरी करते थे तब से बाबा का लगन लग गया।
जी हाँ, और आपको कई बार
अब बताओ, हमें पता भी नहीं कि ये चेला मर गया यहाँ।
नहीं, मैं हमारा पूरा परिवार आपका चेला है और हमारे पूरे परिवार से रोग खत्म हो गए हैं आपकी वजह से।
क्या नाम है आपका?
आनंद उपमन्यु आर्य,
ओह, ये तो आनंद का आनंद हो गया। और आपकी पत्नी का क्या नाम है?
कमलेश उपमन्यु आर्य, ये श-, कॉलेज में शिक्षिका थी, अभी ये भी नहीं, इन्होंने इनको भी चश्मा नहीं लगता है, इन्होंने भी, इन्होंने भी, ये भी रिटायर हो गए और हम भी रिटायर हो गए।
कम। इनको तो चश्मा नहीं है। ये लो, ये चश्मा मुक्त परिवार। चलो अभिनंदन है। तो आज तो नया का लाभ बता दिया।
नहीं, ये हम बताना चाहते थे आपको कि हमको बहुत लाभ हुआ कब्ज में इस दृष्टि से।
<laughs>
नहीं,
नहीं, आंख में तो हुआ ही, कब्ज में हुआ, स्ट्रेस दूर हो गया।
बहुत,
अच्छा, जिसको आंख में डलेगी ना स्ट्रेस तो पड़ोसी को भी ना हो।
और सर दर्द की बहुत बड़ी दवा है, सर दर्द की बहुत बड़ी दवा है। कभी भी आपको सर दर्द हो, दृष्टि डालिए।
तो ये नया रिसर्च आ गया भाई। चलो एक नए रिसर्च के लिए अभिनंदन है।
तो ये ये एक्सपेरिमेंट नहीं है, ये नया रिसर्च आएगा। डॉक्टर साहब, ये आपके चेले भी नए नए रिसर्चर हो गए।
मैं मैं डोली से रोज से स्वामी जी से मिलता हूँ, डॉक्टर साहब से प्रतिदिन मिलता हूँ।
<laughs> हवन भी करते हो यहाँ हवन होता है?
बहुत बहुत स्वामी प्रतिदिन हम लोग लेके आए अपना अपना हवन कुंड लेके आए हुए हैं, अपना सामान लेके आए।
हाँ यहाँ हवन भी नहीं होता है। चलो तो आज अभी, अरे अभी इंडिया टीवी पर भी मुझे कार्यक्रम करने जाना है। तो एक बार जय बोलो भारत माता की, सच्चिदानंद भगवान की, महर्षि दयानंद की, योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण चंद्र की, मर्यादा पुरुषोत्तम सियावर रामचंद्र की, पवन सुत हनुमान की, हर हर महादेव।
जय।
ये सब जय क्यों बोलते हैं? जय बोलने से उन महापुरुषों का ध्यान करते हैं और हमारा जीवन कैसा हो अपने महापुरुषों पूर्वजों जैसा हो।